सफलता का मूल मंत्र यह है दोस्तों, खुद से वादा, मेहनत ज़्यादा और मजबूत इरादा। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है उनतीस नवंबर, स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर्स। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको इसी तरह के डेली मॉर्निंग में करंट अफेयर्स की वीडियोस मिलती रहे। वीडियो पसंद आया दोस्तों प्लीज़ लाइक करें इस वीडियो को, साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर कर दें अपने सभी मित्रों के साथ, दोस्तों के साथ जो भी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। इसके अलावा मैं दोस्तों Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से इंस्टॉल करके उसमें online study point search करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया, तो उस लिंक को भी डायरेक्ट क्लिक करके दोस्तों आप फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप वीडियो को अंत तक लास्ट तक जरूर देखा करें, आपके प्रत्येक गवर्नमेंट एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है, रक्षा मंत्री जो हैं निर्मला सीतारमन ने रक्षा में बौद्धिक संपदा अधिकारों में आत्मनिर्भरता बढ़ाने के लिए औपचारिक रूप से कौन सा मिशन शुरू किया है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, मिशन रक्षा ज्ञान शक्ति। ठीक है, देखिए दोस्तों, रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने इन्होंने औपचारिक रूप से 27 नवंबर 2018 को मिशन रक्षा ज्ञान शक्ति शुरू किया है। अब इसका उद्देश्य क्या है इस मिशन का? इसका उद्देश्य है रक्षा में बौद्धिक संपदा अधिकारों में आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देना। ठीक है, आपको बता दें कि मिशन के तहत दोस्तों रक्षा सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रमों और ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के दस हज़ार कर्मचारियों को इसमें प्रशिक्षित किया जाएगा। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन ने रक्षा में बौद्धिक संपदा अधिकारों में आत्मनिर्भरता बढ़ाने के लिए औपचारिक रूप से मिशन रक्षा ज्ञान शक्ति ये मिशन शुरू किया है। इसका उद्देश्य है रक्षा में बौद्धिक संपदा अधिकारों में आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देना। तो ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यदि ये दोस्तों ये आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हौसला बढ़ाने के लिए, उत्साहवर्धन बढ़ाने के लिए एक लाइक जरूर कर दिया करें। यदि आपको थोड़ा फायदा होता हो तो इस वीडियो में टारगेट लाइक्स है दस हज़ार लाइक्स, तो फटाफट वीडियो को लाइक करके टारगेट जरूर पूरा करें। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश 28 नवंबर से 2 दिसंबर तक, 2 दिसंबर 2018 तक होने वाले जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के तेरहवें संस्करण की मेज़बानी करेगा? तो ये करेगा दोस्तों अर्जेंटीना, ऑप्शन डी। ठीक है, अर्जेंटीना करेक्ट आंसर है। देखिए अपने जो प्राइम मिनिस्टर है मोदी जी, इन्होंने 28 नवंबर को अर्जेंटीना के लिए रवाना हो गए हैं और ये तेरहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में पार्टिसिपेट करेंगे, भाग लेंगे इसमें। सम्मेलन का विषय जरूर याद रखिएगा, इसका थीम है building consensus for a fair and sustainable development. ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, इसका विषय क्या है, building consensus for a fair and sustainable development. Argentina की राजधानी है दोस्तों ब्यूनस आयर्स और इसकी जो करेंसी है अर्जेंटाइन पेसो।
ठीक है, तो याद रखना है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है। शिखर सम्मेलन से रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में। तो ये 28 नवंबर से 2 दिसंबर 2018 तक होने वाले जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के तेरहवें संस्करण की मेजबानी करेगा अर्जेंटीना। इसमें अपने प्राइम मिनिस्टर मोदी जी इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। इसका विषय याद रखिएगा, building consensus for a fair and sustainable development. Buenos Aires इसकी राजधानी अर्जेंटीना की, और करेंसी याद रखिएगा अर्जेंटाइन पेसो। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अर्जेंटीना में हो रहा है जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कौन सा देश 7 से 23 दिसंबर 2018 तक हरियाणा में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2018 के लिए साझेदार देश कौन सा है? तो ये है मॉरिशस। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, मॉरिशस है। ठीक, देखिए दोस्तों, हरियाणा के कुरुक्षेत्र में 7 से 23 दिसंबर 2018 तक अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव आयोजित किया जाएगा। ठीक है, कहाँ पे? हरियाणा के कुरुक्षेत्र में। मॉरिशस इसका जो साझेदार देश होगा। ठीक है, मॉरिशस इस महोत्सव को साझेदार देश होगा। आपको बता दें कि जो इसमें भागीदार राज्य होगा दोस्तों वो होगा गुजरात। ठीक है, महोत्सव को जो भागीदार राज्य होगा वो गुजरात। भारत के अलावा मॉरिशस, इंडोनेशिया, ईरान, तुर्कमेनिस्तान और रूस के कलाकार इस वार्षिक महोत्सव में भाग लेंगे। ठीक है, तो आपको दो फैक्ट याद रखना है। महोत्सव का जो साझेदार देश है वो है मॉरिशस, और इसका जो भागीदार राज्य है, स्टेट है इंडिया का, वो है गुजरात। ठीक है, तो कौन सा देश 7 से 23 दिसंबर 2018 तक हरियाणा में कुरुक्षेत्र में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2018 के लिए साझेदार देश मॉरिशस और भागीदार राज्य गुजरात। चलिए क्वेश्चन फोर्थ दोस्तों, भारत सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किसे मिनी रत्न के दर्जे से सम्मानित किया गया है? ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। राष्ट्रीय परियोजना निर्माण निगम लिमिटेड, राष्ट्रीय परियोजना निर्माण निगम लिमिटेड, ऑप्शन डी। ठीक है, एनबीसीसी, राष्ट्रीय परियोजना निर्माण निगम लिमिटेड को भारत सरकार द्वारा मिनी रत्न के दर्जे से सम्मानित किया गया है। देखिए आपको बता दें कि जो एनपीसीसी है, मिनी रत्न के दर्जे पर उन्नति से कंपनी के प्रतिनिधिमंडल की क्षमता को बढ़ाकर तेजी से निर्णय लेने में मदद करेगी। आपको बता दें दोस्तों कि एनपीसीसी यानी राष्ट्रीय परियोजना निर्माण निगम लिमिटेड जल संसाधन मंत्रालय, नदी विकास और गंगा कार्यान्वयन मंत्रालय के अधीन आता है। ठीक है, किसके अंतर्गत आता है? जल संसाधन मंत्रालय, नदी विकास और गंगा कायाकल्प मंत्रालय के अधीन ही आता है। ठीक है, तो भारत सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किसे मिनी रत्न के दर्जे से सम्मानित किया गया है? राष्ट्रीय परियोजना निर्माण निगम लिमिटेड, इसका शॉर्टकट है, शॉर्ट फॉर्म है एनपीसीसी। ठीक है, एनपीसीसी, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन फाइव दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक दिसंबर 2018 में ओपन मार्केट ऑपरेशंस के माध्यम से प्रणाली में कितने हज़ार करोड़ रुपए का वित्त पोषण करेगा? तो करेगा चालीस हज़ार। ठीक है, ऑप्शन सी। आपको बता दें आरबीआई।
दिसंबर 2018 में ओपन मार्केट ऑपरेशंस के माध्यम से प्रणाली में चालीस हज़ार करोड़ का वित्त पोषण करेगा। आपको बता दें कि आरबीआई ने नवंबर 2018 में प्रणाली में चालीस हज़ार करोड़ का वित्त पोषण किया था। ठीक है, राइट आंसर है ऑप्शन सी। क्वेश्चन सिक्स है दोस्तों, किसे नई प्रत्यक्ष कर कानून कार्यबल के संयोजक के रूप में नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा अखिलेश रंजन, ऑप्शन डी। ठीक है, भारत सरकार ने अखिलेश रंजन को नए प्रत्यक्ष कर कानून कार्यबल का संयोजक नियुक्त किया है। कार्यबल का गठन भारत की आर्थिक अर्थव्यवस्थाओं के अनुरूप एक नया प्रत्यक्ष कर कानून तैयार करने के लिए सरकार को सलाह देने के लिए किया गया था। ठीक है, कार्यबल नवंबर 2017 में गठित किया गया था। ठीक है, और Akhilesh Ranjan central board of direct tax के सदस्य हैं। ठीक है, सीबीडीटी के सदस्य हैं। तो किससे नई प्रत्यक्ष कर कानून कार्यबल के संयोजक रूप में नियुक्त किया गया है? अखिलेश रंजन को। इसका कार्य, इसका जो नए प्रत्यक्ष कर कानून कार्यबल इसका गठन हुआ था नवंबर 2017 में। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन सेवन थे, हाल ही में मोहम्मद अजीज़ का निधन हो गया, वह एक थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गायक थे। ठीक है, सिंगर। देखिए, मुंबई में अनुभवी गायक मोहम्मद अजीज़ का निधन हो गया है। वो गायक हिंदी, बंगाली, ओडिशा फिल्मों में 2000 से अधिक गीतों में अपनी आवाज़ दी है। आपको बता दें कि उन्होंने बंगाली फिल्म ज्योति के साथ अपने गायन की शुरुआत की थी और उन्होंने कई भक्ति भजन और सूफी गाने भी रिकॉर्ड किए हैं। तो मोहम्मद अजीज़ एक निधन हो गया, वह एक प्रसिद्ध गायक थे। ठीक है, option B. Logistic meet Logistics India 2019 31 जनवरी से 2 फरवरी 2019 तक किस शहर में आयोजित की जाएगी? नई दिल्ली में। ठीक है, ऑप्शन ए राइट है। लॉजिस्टिक मीट लॉजिक्स इंडिया 2019 31 जनवरी से 2 फरवरी 2019 तक नई दिल्ली में आयोजित किया जाएगा। इस कार्यक्रम का उद्देश्य रहेगा दोस्तों भारत के वैश्विक व्यापार की लागत, प्रभावशीलता और परिचालन क्षमता में सुधार करना। ठीक है, आपको बता दें कि यह कार्यक्रम federation of Indian export organisation द्वारा आयोजित किया जा, जाता है। ठीक है, इसके द्वारा federation of Indian export organisation द्वारा यह आयोजित किया जाता है। क्वेश्चन नाइन्थ दोस्तों, पिग्मी फॉल्स केटसर्क नाम की नई गहरी समुद्री शार्क प्रजाति पाई गई है। यह प्रजाति किस स्थान पर पाई गई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों उत्तरी हिंद महासागर, यानी ऑप्शन डी करेक्ट है इसका। उत्तरी हिंद महासागर में पिग्मी फॉल्स कैट शार्क नाम की नई, आपको बता दें, गहरी समुद्री शार्क प्रजाति पाई गई। ठीक है, इसका नाम पिग्मी फॉल्स कैट शार्क। यह भारत के पश्चिमी तट और श्रीलंका के उत्तर में पाई गई थी। और आपको बता दें कि यह किसी भी प्रमुख पैटर्न रहित लगभग पैंसठ सेंटीमीटर लंबा और गहरे भूरे रंग की है। इसका वैज्ञानिक नाम दोस्तों है प्लान प्लानोनेसस इंडिकस, प्लानोनेसस इंडिकस। ठीक है, याद रखिएगा। आपको बता दें 2011 में इसे मैंगलोर हाउंड शार्क के बाद भारत में पहली ऐसी खोज है। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन टेंथ दोस्तों, तीन दिवसीय दक्षिण एशिया क्षेत्रीय युवा शांति सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? किया जा रहा है नई दिल्ली में, ठीक है। आपको बता दें कि नई दिल्ली में 28 नवंबर से 30 नवंबर तक तीन दिवसीय दक्षिण एशिया क्षेत्रीय युवा शांति सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है। सम्मेलन का आयोजन गांधी स्मृति और दर्शन समिति द्वारा। आपको बता दें कि यह यूनेस्को एम जी आई ई पी और स्टैंडिंग टुगेदर टू इसमें जो इनेबल पीस ट्रस्ट के साथ साझेदारी में किया जा रहा है, ठीक है। तो तीन दिवसीय दक्षिण एशिया क्षेत्रीय युवा शांति सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, making of new India transformation under Modi government किताब के संपादक कौन है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यह है सभी option D, doctor Vivek Debroy, doctor Anirban Ganguly, Kishore Desai. देखिए दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने 27 नवंबर को वित्त मंत्री अरुण जेटली से making of new India transformation under Modi government किताब की पहली प्रति प्राप्त हुई है। आपको बता दें पुस्तक डॉक्टर विवेक देवराय, डॉक्टर अनिर्बान गांगुली और किशोर देसाई द्वारा संपादित की, ठीक है, किशोर देसाई। इसमें जो है अर्थव्यवस्था से कूटनीति, शिक्षा से सार्वजनिक स्वास्थ्य तक के विषयों पर इक्यावन निबंध इसमें जो है शामिल है, ठीक है। तो making of new India transformation under Modi government किताब के संपादक हैं doctor Vivek Debroy, doctor Anirban Ganguly, Kishore Desai. Option D इसका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नरेंद्र मोदी किस शहर में दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मातृ नवजात और बाल स्वास्थ्य सम्मेलन का उद्घाटन करेंगे? ये करेंगे नई दिल्ली में, ठीक है, ऑप्शन डी, ठीक है। देखिए मोदी जी नई दिल्ली में दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मातृ नवजात और बाल स्वास्थ्य सम्मेलन पर उद्घाटन करेंगे, ठीक है। इस सम्मेलन का उद्देश्य क्या रहेगा दोस्तों? इस सम्मेलन का उद्देश्य महिलाओं और बच्चों के स्वास्थ्य पर कार्रवाई में तेजी लाने के लिए ज्ञान और उत्तरदायित्व में सुधार लाना, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, नई दिल्ली। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा था किस दिन हर वर्ष संविधान दिवस मनाया जाता है? 26 नवंबर को मनाया जाता है प्रतिवर्ष, ठीक है। तो लगभग सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में लिखा था। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का क्वेश्चन क्या, आज का सवाल है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने किसे भारत का नया मुख्य निर्वाचन आयुक्त नियुक्त किया है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप जरूर याद रखिएगा और आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे, साथ ही साथ निर्वाचन आयोग के बारे में सारी जानकारी लिखेंगे, जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था। यदि आपने कल की करंट अफेयर्स की वीडियो लास्ट वीडियो नहीं देखी है तो जरूर देख लें, जस्ट यहाँ पर स्क्रीन में आएगा, क्लिक करके आप जरूर देख लें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है हर गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, ठीक है। दोस्तों वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर किया करें और इस वीडियो को अपने सभी मित्रों के साथ जो भी आपके दोस्त तैयारी करें गवर्नमेंट एग्जाम की, सभी के साथ शेयर कर दीजिए, काफ़ी बेनिफिशियल और हेल्पफुल है, ठीक है, ताकि सभी की हेल्प हो सके। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है, और कमेंट जरूर से ज़रूर करें सभी लोग, ठीक है दोस्तों। और डेली मॉर्निंग में टाइम निकाल कर करंट अफेयर्स की वीडियो जरूर देखा करें आप लोग। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।